हलो गाइज विलकम टू माई चैनल गाइज आज की वीडियो में हम ब्लाउज लटकन बनाना सीखेंगे तो आप लोग देखिए डोरी या तो रेडिमेट डोरी ले सकते हैं या खुद हाथ से भी बना सकते हैं मैं यह एठने वाली डोरी बना रख्यों जिनको भी एठने वाल इसके लिए मैंने दो पिस कपड़े लिए एक प्लेन है तो यह तीन इंच लंबाई में भी चोड़ाई में भी है दूसरा साड़े तीन इंच चोड़ा है और दस इंच लंबा है जो प्रिंटेट है उसको हम डब करके इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे एक साइड हम ऐसे किनारा उसका सील लेंगे इस प्रकार से हम इसमें प्लेटे डाल देंगे तो गाइस मेरे चैनल पे सिलाई से रिलेटेड वीडियो डेली अपलोट होती रहती है आप लोग मेरे चैनल पे एक बार विजिट करें वहां पे आपको जरूर यूजफूल वीडियो मिलेगी तो मैंने इस प्रकार से यह प्लेटे इसमें डाल ली अब हम इसमें डोरी अटेच करेंगे तो डोरी हम सुई से ही लगाएंगे तो देखे सेम कलर का धागा लेकि मैं इस डोरी में हम ऐसे अटेच करेंगे हम इसको देखे इस प्रकार से नहीं अटेच करेंगे डोरी को इधर स इसे भी फ्रीजD से हम लगाएंगे इस प्रकार से इधर से हम गुमा के दूसरी साइड से ऐसे हम डोरी अटैच करतेंगे डोरी कि यहां पर सिलाई करेंगे क्योंकि इसके बाद इसमे कोई शिलाई नहीं आएगी तो इसलिए हम जबूती से यहां पर एक बार में अटैच कर देखें। यह खाना लेंगे इसको तुम इच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए हम इसको इस प्रकार से फॉल्ड करेंगे दो डोरी एच करेंगे बाद हम ऐसे फॉल्ड करेंगे इसको रोल करेंगे इस प्रकार से हम रोल कर देंगे अब हम यहां गठ्ठी लगा लेंगे कि यह खुले. तो यह देखिए धागा भी इसमें ऐसे रोल हो गया. इस प्रकार से कई रखाई बार गठ्थी ला लेंगे. कि यह इसका मतलब रोल किया हुआ खुले ना बाद में वैसे तो यह अंदर आ जाएगा इसका धागा होगा सारा लेकिन हम यहाँ अच्छी तरह से मजबूती से कट लगा लेंगे अब हम धागे को कट कर देंगे और हम छोटी वाला जो पीस रखा है प्लेन कलर का उससे हम लेंगे तो देखिए इसको हम इस प्रकार से फोल्ड करेंगे तिकोने में और ऐसे रखेंगे ज्यादा गैप नहीं छोड़ेंगे हम डोरी में नहीं तो यह दूसरे वाला लटकन उपर चला जाएगा तो हम पास में ही रखते हुए सिलाई अशी तरह से लगा लेंगे जो लोग भी चैनल पर नहीं हो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो अच्छी है तो लाइक करके जाना आप लोगों की एक लाइक हमको मुट्वेट करती है तो देखिए हमने यहाँ पर इसको रच करें अब हम इसको पलठाएंगे कट करेंगे हम इसको पलठा लेंगे इस प्रकार से और इस फ्लावर को अंदर से हम ऐसे थोड़ा सा खोल लेंगे हलका सा इस प्रकार से इसको फैला लेंगे तो देखिए रोज के तरह जैसे रोज में घुमा घुमा सा दिखाना वैसे यह बनके तयार होगा यह printed है इसलिए ज्यादा clear पता नहीं चल रहा है वीडियो में वैसे यह बहुत ही beautiful लटकन बनके तयार हुआ है आप लोग इसको दो different color के जो आपके blouse या suit का matching हो उससे आप लगा के बना सकते हो बहुत ही अच्छा यह लटकन देखने में लगता है देखी इसको आप लहंगे में blouse के neck में कहीं भी attach सकते हो तो इस प्रकार सिसका final look आएगा गाईज अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करके जाना आप लोगों की एक like हमको motivate करती है चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe जरूर करना साथ में bell icon को भी press करना आगे आने वाले वीडियो का notification आपको easily मिलता रहे गाईज comment box में comment करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो पसंद आई हो अभी बताना ना पसंद आई हो तब भी बताना हम आपके comment का wait करेंगे आप लोग comment करोगे तभी तो हमको पता चलेगा कि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही है यानि अब हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए Thank you for watching my video